हेलो एब्रीवान वेल्कम बाक टी यर ओन रियल होमेकिंग चैनल आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे बहुत खुश होंगे और थैंक यू सो मच आप मेरे इंडिया के व्लॉग इतना ज्यादा पसंद कर रहें तो ये क्लिप मैंने सबसे पहले लीती इंडिया आकर फ्राइडे की ये क्लिप है और अर्ली मॉनिंग का टाइम है 7.30 हुआ है अभी हम लोग जा रहे हैं संतोशी माता मंदिर जो मेरे घर के बहुत ही पास है मेरी ममी हर फ्राइडे इस मंदिर आती है पहले तो वो फास्ट भी रखती है थी फ्राइडे का अब कुछ टाइम से फास्ट नहीं रख रही है बट मंदिर में दर्शन करने आती है और उनकी फ्रेंड आई है साथ में, मैं भी आई हूँ, गोविन को आटो में बैठने का बहुत शॉक है, तो गोविन भी आया है हमारे साथ, और यह मंदिर बहुत ही पास है हमारे घर के हरी नगर में ही है, जो आसपास के लोगों ये शायद गो इस मंदिर को पहचानते भी हो मंदिर में हम आ गए हैं, और यह देखे कितना दिव्य रूप है माता का, बहुत संदर वशाग थी माता थी, और अभी मैं आपको पूरा मंदिर एक बार दिखाती हूँ, यहाँ पे आपको और भी रूप दिखाई देंगे मैया रानी के हम इस मंदिर में बच्चपन से आते रहे हैं, अपनी दादी के साथ आते थे और अब देखिए शादी के बाद अपने बच्चों के साथ आ रहे हैं और यहाँ पे एक छोटा सा शिवाले भी है, तो सोचा सुबह सुबह चलो जल वगेरा चड़ा देते हैं इस तरीके के मंदिर में यूएस में बहुत मिस करती हूँ, मैंने कभी भी इस तरीके के मंदिर नहीं देखा जहाँ पे जल वगेरा चड़ाया जाता हो तो बस अभी जल वगेरा चड़ाएंगे और फिर थोड़ा सा दर्शन करेंगे और यहाँ पर मॉनिंग के टाइम पर भेटे चल रही थी क्योंकि फ्राइडे है काफी लोग यहाँ पर आकर कथा वगेरा करते हैं तो काफी अच्छा महौल रहता है थोड़ी दर बैठेंगे भेट सुनेंगे और उसके बाद फिर वापस घर को निकलेंगे आप देखी सकते हैं अच्छी खासी भीड रहती है मंदिर में फ्राइडे को तो प्राइड जै मात आदी, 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 Hello everyone, welcome back to your own real home making channel, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे, and thank you so much, आप लोगो ने मेरे family vlog को इतना जादा प्यार दिया, तो मैं कुशिश कर रही हूं, as many as possible आप लोगों के लिए vlogs बना पाऊं, तो आज है Monday, अभी daytime था, और हम लोग तयार होके मेरी ताई जी के घर जा रहे हैं, तो मैंने सुचा, आप लोगों को वहां भी सबसे मिलवाँगी, तो चलो vlog स्टार्ट कर लेती हूं, और आप लोगों को इस साथ अपना इंडियन लुक भी शेयर कर देती हूं, तो देखें, मैंने ये बहुत ही ब्यूटिफुल सी ड्रेस पहनी है, अभी मैं आपको फुल व्यू इसका दिखाती हूं, अभी आप मेरा हलका सा जो मैंने मेक अप किया है वो देख लीजे, ब्लू कलर का काजल और आई-लाइनर लगाया है मैंने, तो बस अभी मैं आपको ड्रेस लिखाती हूं, और फिर निकलेंगे क्योंकि ममी बोल रही है कि लेट हो रहा है, लेट हो रहा है, किले प्लू अभी में वोल रहा है है कि लेटा चेज़ सब्सक्राब है, वी, यां विल्т, कि बेटामे Candش. प्लून पीा, कि घम पाले, 2203र6 क थामेंशाव, मैं अपनी ताई जी के घर कुछ तेर पहले आई थी यमी यमी लंच कर लिया और अब टाइम है आपको सभी से मिलवानेगा तो चलो मैं शुरुवात करती हूँ सबसे पहले अपनी बड़ी अम्मा से मिलवाने से तो अम्मा देखो नमस्कार नमस्कार सबको सबको आशरवात देदो अम्मा अशरवाद है भगवान बन्या रहे खुश रहे हैं यह देख रहे हैं अपको सब देख रहे हैं यह मेरी जो दादी थी उनकी बड़ी भेहन भी है और जेठानी भी है तो दो दो रिष् तो एक भी है मम्मी के साथ और घप गपे मारी हैं और ताई जी भूट शरमा रही हैं कामरे पे आने से तो यह मेरी प्यारी सी ताई जी नमस्ते करो अशरवाग देदो आरे मुझे नहीं सबको तो हो खुशना हो ताई जी कह रही थी कि मैं अच्छी नहीं दिखरी में थोड़ा सा मेकप करके आती हूं मैं थाई जी आप ऐसे बहुत ब्यूटिफु लोग तो यह मेरी ताई जी है और यह है मेरी सबसे बड़ी भावी आपने नाम बताओ जो यह कराई है सारी भावी खाना बना रही थी तो थोड़ी सी मतलब उनको उनके हिसाब से अच्छी नहीं दिख रही थी तो सब जा जा के आदा आद अगंटा लगा के त्यारो कर रही है अब आपको नाश्ता नहीं बनाना पिर से आप गंड़ी तो यह मेरी सबसे बड़ी अपने आपको के लिए बड़ी तो तो अरिशनल नाम बता दे कियान बहुत युझ सा नाम रखा है इसने अपना कितने बड़े हो आप किस क्लास में हो आम इं 10th ग्रेड मैं तो बही इतनी बड़ी नहीं नहीं बहुत बड़े बड़े है आप समको मेरी रियल एज पता है न मैं इति बड़ी नहीं हूं, मेरे भईयां काफी बड़े बड़े हैं असलिए भतीजे बटीजी काफी बड़े आपको दिख रहे हैं हाईट में छोटी हूं खड़े हाइट में चोटी हूं और यह है मेरी सबसे चोटी भावी आजिनो ने ही बहुत य्मिை खना बनाया था मातर मखाने की चब्जी तो इनसे रेसिपी में लें जाऊंगी आप लोगं के साथ भी शेर करोऊगी तो मैं आजके सारी रेसिपी एखटी कर रहा हूं है जा करोगी है यह हमारी सब से प्यारी दीदी है और मैं को अपनी बेटी से कहती हूँ इनसे मोटिवेट होई ऐसा नहीं है मतलब यह बहुत प्यारी है मैं इनसे काफी फोन पर भी बात करती रहती हूँ शिकागो से और इनकी बहुत बेटी है मैं तो इनकी सारी व्लोक्स देख थी हूँ आप देखते हैं यह लोग देखते हैं और इनकी बहुत सी बेटी है वो वेट करही है कि भुआ जी मेरा भी व्लोग बनाओ तो अभी मैं आपको उनसे भी मिलवाती हूँ आजा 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 तो यह देखिए यह मेरी भतीजी बिल्कुल मेरे बराबर है यह मेरी भतीजी है वैसे मेरी बड़ी नहीं हूँ क्योंकि भाहिया बड़े है इसलिए भतीजी काफी बड़े हो गए है हेलो बल दो हाव यू अल हाव यू अल आपकिस क्लास में बट्टा अपना नाम बता दो पंकुरी इसा बकिस आपक्स्ति नाम है यह बहुत अच्छा डांस करती है मैं आपको यह तो बताने भूल गई है बहुत अच्य है इसका डांस तुमको भी बडाबर वीडियो다 शैर करें है यूट्यूब पे ओक है यूटीफुी मेरी भती जी ऐँ और ये है मेरे छोटे-छोटे बतीजा बतीजी, हाई बोल दो बेटा, हाइ, हाई, अभी शाम का टाइम है, और हम कुछी देर पहले ताई जी के घर से वापस लोटे थे, फिर भाईया बाभी बोलने लगे कि चलो बाहर डिनर करने चलते हैं, दो काफी ठके होई थी मैं तो, और बच्चे दोनों ही बहुत ठके होई थे, बड़ सोचा कि चलो चलते हैं, क्योंकि ये मौके बहुत कम मिलते हैं मुझे तो, और भाईया भावी के साथ बैट के डिनर करेंगे, बाते करेंगे, हम लोग को नौट प्लेस जा रहे हैं, और ये देखें को नौट प्लेस में फेमिस बंगला साहिब गुरुदवारा है, हम लोग मिनार रेस्टरांट आये थे, काफी अच्छा रेस्टरांट है भी मैं आपको इसका इंटीरियर भी थोड़ा पाद दिखाऊंगी, और खाना यहां का अच्छा था, और जैसा कि मैंने कहा, दोनों बच्चे काफी ठके ह हुए थे, तो छोटा वाला तो सो ही गया, और गोविन भी बिल्कुल वर्च पिता सोने के, और फूड आते ही वो भी सो गया, तो यहां पे हमने ओडर किया है, होट इंसार सूप, यहां का खाना काफी अच्छा था, हमें पसंद आया, तो अगर आप डेली में हैं तो जरू ट्राइ करियेगा, उसके बाद हमने प्रॉपर इंडियन खाना ओर किया था, चूर चूर नान, मलाई कोफता और फ्राइड राइस हमने बच्चों के लिए ओर्डर किया था, बच्चे खाना आते ही सो गयते, तो बस अभी हम लोग बैटके खाना एंजॉई कर रहे हैं, हमन अपना डिनर, और बस डिनर करने के बाद वापस घर पे निकलेंगे, अभी हम लोग थोड़ा सा फैमली टाइम अपना इंजॉई कर रहे हैं, आज की मेरी वीडियो यहीं तक थी, होप करती हो आपको ये छोटा सा प्यारा सा व्लॉग पसंद आया होगा, अगर पसंद आया नए व्लॉग में, तब तक के लिए अपडेशार अपना खयाल रखिए, बाबाई